बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज आपके लिए इवनिंग स्नैक्स में पकौड़ों की रेसिपी बनाने जा रहे हैं। मज़ेदार क्रिस्पी से मिक्स पकौड़े और आलू के पकौड़े, और इसे हम चाय के साथ भी सर्व करेंगे। और कुछ डिफरेंट है इस रेसिपी में, तो एंड तक रेसिपी देखिएगा तभी आपको पता चलेगा। तो इसके लिए हमने बेसन घोल लिया है, सिंपल नमक डालकर एक टीस्पून नमक डाला, एक प्याली बेसन लिया, उसमें एक टीस्पून नमक, हाफ़ tea spoon red chilli powder और क्वार्टर टी स्पून बेकिंग सोडा डालकर इसे घोल लिया। साथ ही ये ग्रीन कोरिएंडर है, इसे चॉप कर लिया। एक अदद प्याज, इसे भी चॉप कर लिया, स्लाइस कर लिया। और ये आलू हैं, इसे भी जूलियन कटिंग कर लिया। और ये कुछ आलू के पकौड़े हम सादे बनाएंगे। और एक अदद हरी मिर्च, इसे भी चॉप कर लिया है। तो सबसे पहले आलू के सादे वाले, सादे आलू के पकौड़े बनाते हैं हम। ऑयल हमने गर्म करने के लिए रख दिया है, थोड़ा सा ऑयल गर्म हो जाता है। अब हम इसमें पकौड़े फ्राई करेंगे। तो आलू लिया हमने, उसे बेसन में इस तरह से डिप किया। आलू के ये सादे पकौड़े ये हमारी आयशा भी बहुत शौक़ से खाती हैं, ये हम बच्चों के लिए तैयार कर रहे हैं सादे आलू के पकौड़े। और ये बड़े मज़े के लगते हैं चाट मसाले के साथ। ये बना लेंगे हम। इसी तरह से सारे वन बाय वन डालते जाएंगे और फ्राई कर लेंगे। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें हमारी रेसिपीज़ को, अगर आपको अच्छी लगती हैं तो। ये देखिए गोल्डन हो गए हैं। अब हम इन्हें टर्न कर देते हैं और इसी तरह से इसे फ्राई करके अच्छे तरीके से क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई करेंगे और फिर इसे निकाल लेंगे ट्रे में किसी भी ऑब्जॉर्बिंग पेपर पर। और इसके ऊपर चाट मसाला डालें और इन्जॉय करें। बच्चों को सादे दे दें, बच्चे ज़्यादा मसाला पसंद नहीं करते, इसीलिए हमने उनके लिए सादे बनाए हैं। अब निकाल लेते हैं इसे। ये देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। ये आलू के पकौड़े तैयार हैं, मज़ेदार से क्रिस्पी से। और ये बच्चे बड़े सभी पसंद करेंगे। अगर आप बनाएंगे आपके घर में चट हो जाएंगे यूं ही, सबको मज़ सबको पसंद आएंगे इंशाल्लाह। ज़रूर बनाइएगा। अब हम मिक्स मिक्स पकौड़े वो भी तैयार कर लेते हैं।
मिक्स पकौड़े के लिए ये देखिए, ये बेस, बेसन हमने सादे बेसन में पहले आलू के पकौड़े तैयार कर लिए। अब ये बेसन जो बचा है इसमें हम ये जूलियन कटे हुए आलू ऐड कर देंगे और इतने क्रिस्पी क्रिस्पी ये पकौड़े बनेंगे। अब हमने इसमें ये जूलियन कटे हुए आलू ये ऐड कर दिए। दो अदद दरमियाने साइज़ के आलू इन्हें जूलियन कटिंग कर लिया। एक अदद दरमियाने साइज़ की प्याज है, इसे भी हमने इस तरह से स्लाइस कर लिया। चॉप नहीं करिएगा, स्लाइस करके डालिएगा तो वो बहुत अच्छी पकौड़ों में लगती है। एक हरी मिर्च इसे भी चॉप कर लिया। अब इसे मिक्स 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 करेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। ये देखिए हमने इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया और अब हम फ्राई कर लेंगे बहुत ही मज़ेदार से मिक्स पकौड़े। ये तो बड़े मज़े के लगते हैं ये वाले मिक्स पकौड़े आलू और प्याज के। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा गर्म है क्योंकि हमने अभी आलू के पकौड़े फ्राई किए हैं। हाथ से या चम्मच से जैसे आपको सहूलत हो उस तरह से आप डाल लीजिएगा। ये देखिए हमने इस तरह से इसको हाथ में लिया और ये ऑयल में फ्राई करते जाएंगे इसी तरह से। ये देखिए, ये देखिए शाम में मौसम अच्छा हो, सर्दियां हों तो शाम में कुछ ना कुछ स्नैक्स खाने का दिल चाहता है। गर्मी होती है तो बनाने का भी दिल नहीं चाहता और खाने का भी, लेकिन आजकल मौसम अच्छा है तो ज़रूर बनाया करें। सर्दियों को एंजॉय करें, अपने घर वालों के लिए घर में कुछ बना लें। और ये देखिए पकौड़े एक साइड से गोल्डन हो गए। अब हम इन्हें टर्न कर देते हैं। टर्न करके इसे अच्छे अच्छा सा गोल्डन कलर देंगे और जब गोल्डन कलर आ जाएगा तो हम इसे निकाल देंगे ऑयल से। जब भी आप कोई चीज़ फ्राई करें तो फ्लेम पहले ऑफ़ नहीं किया करें, पहले आपने जो फ्राइंग के लिए डाला है उसे निकाल लिया करें, फिर फ्लेम ऑफ़ करा करें। इस तरह से ऑयल एब्ज़ॉर्ब नहीं होगा पकौड़ों में या जो भी चीज़ आप फ्राई करेंगे, फ्राइज़ बनाएं तो मुकम्मल फ्राई करने के बाद उसे आप निकाल ली लिया करें और उसके बाद आप फ्लेम ऑफ़ किया करें। इस तरह से कभी भी ऑयल एब्ज़ॉर्ब नहीं होगा किसी फ्राई की हुई चीज़ में। ये देखिए ये गोल्डन हो गए। अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखो अच्छे से मज़ेदार से आलू प्याज के मिक्स पकौड़े तैयार हो रहे हैं और हम इसे चाय के साथ एंजॉय करेंगे। आज संडे भी है तो आज बना लीजिएगा चाय के साथ बहुत मज़ेदार से आलू के और मिक्स पकौड़े। ये देखिए हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं इसी तरह से। ऑयल में डालते जाएंगे और ढेर सारे पकौड़े तैयार कर लेंगे, बहुत ही मज़ेदार से क्रिस्पी से। और लीजिए फ्रेंड्स, ये दूसरा बैच भी तैयार हो गया है। और इतने मज़ेदार क्रिस्पी से पकौड़े जब घर में मिलेंगे तो कोई क्यों बाहर जाकर लेकर आए या बाहर की चीज़ें खाएगा। आप बनाइए अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए और चाय के साथ इंजॉय करें। हम भी इसे चाय के साथ इंजॉय करेंगे और हमने चाय बना ली है। देखिए पकौड़े हमने चाट मसाले, केचप, हरी चटनी जो आपको पसंद हो उसके साथ सर्व करें। हरी चटनी की रेसिपी भी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। खस्ता समोसों के साथ हमने आपको हरी चटनी की रेसिपी भी बताई है, आप वहां से नोट डाउन कर सकते हैं। और ये मलाई वाली चाय के साथ गर्मा गर्म आलू के पकौड़े और मिक्स पकौड़े हम इंजॉय करने जा रहे हैं। आप भी बनाइए और इन्जॉय कीजिए, संडे को एंजॉय कीजिए, वीकेंड को एंजॉय कीजिए अच्छा सा। और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। इस अपनेपन के साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपने बड़ों का ख्याल रखिएगा, अपने बच्चों का, ताकि आप इंजॉय कर सकें इस सर्दी के मौसम को भरपूर तरीके से। तो हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।